आज के इस आगल लख ओने कि ना इंडी समझते हैं ना आज के सहामें ज़त पर उपस्थित हमारे भारती जंदा पार्टी के इस शेत्र के पर्थ्याशी और भारत संकान में मिंत्री मेरे वरिष्च मित्वत श्री फफर्लाग बॉशी जी हमारे बहुती अज कि ध्र्याव десят स्री विल्लाग ची श्री तितर्णा मुझती जी जोडिस्चिक के प्रेज़न्थे नीना अफल्पा जी जोडिस्चिक के उडैक के प्रेज़न्थे में और यहां श्बहानित बंच और इतनी बड़े कि शेंके में आएसाब होतली मेरिटि कि अघे मेरे मेरे साथ ही मीठिम संबदाय को पृटे निजी तो करने वाले ऐसे हमारे सभी दन मानने से जिनवेद हैं मेरा इस वागय है कि मुझे आज आज आप सब के साहरा करने का मिलने का मौका मेना ऑर आप सब लोग इतनी बड़े संख्या में आए हैं इस चुनाव के महापर्व में भार्तिय जिन्ता पार्टी को अपना समर्थन देने का मन बनाया है इसके लिए आपको बढ़ा है मैं कर्णाटक की धर्ति पर आया हूं करनाटक की धर्ती के लिए जानी जाती है विरासत के लिए जानी जाती है परंपराओं के लिए जानी जाती है और इसके साथ साथ टेक्निलोजिकल इनोवेशन्स के लिए जानी जाती है और हम यह कह सकते हैं कि राश्ट्रेता यहां कूट-कूट करके भरी हुई है इसे प्रदेश में मुझे आने का स्वभग मिलता है जहां संस्कृति हमारा कल्चर ट्रेडिशन और उसके साथ साथ लैंग्वेज रिच लैंग्वेज और फिर इनोवेशन्स के साथ साथ टेक्नॉलोजिकल दिश्टी से कारे करने का जो इस प्रदेश का मन है वो सच में की बिला में एकत्र आये हैं और मुझे बताया गया कि मैं आयोजकों को भी धन्यवाद देना चाहूंगा कि लगभग सत्तर से जादा हमारे विभिन समधायक लोग आज यहां पर आए हैं आप सब का भी विशेश का रहे हैं आज हम जब एकत्र आये हैं तो हम चुनाओ के सम से आये हैं तो यहां बैठे लोगों उपर तो मुझे पूरा भरोसा है ही कि आप लोगों ने भारतिय जन्ता पार्टी को अपना आशिरवाद देने का मन बनाया है लेकिन आपके माध्यम से मैं चाहूंगा कि आपके संग्ठन के लोग आपके परिवार के लोग आपके परो भारतिय जन्ता पार्टी के लिए वोट देने के लिए कंविंस करें और उनको भी आप भारतिय जन्ता पार्टी के पक्षमे लाएं ये मेरा जरू उदेशे रहेगा और यह चुनाओं सिर्फ प्रहलाज जोशी का चुनाओं नहीं है यह चुनाओं सिर्फ प्रहलाज जोशी जी को सांसर बनाने का चुनाओं नहीं है यह चुनाओं मोदी जी के नेतुत्तों में विक्सित भारत के संटल को पूरा करने का चुनाओं है हाओ थी डिवलब नेशन आव थी डिवलब इंडिया हाव थो कम इंट गवलब कैटेगरी इस दी कि मिशन और इस एलेक्शन ऑफ टूटाऊजन लिए और जब मैं यह कहता हूं तो सिर्फ कहने के लिए नहीं कहता हूं देखिए आज हम बड़े सवागेशालिय हैं यह यह वे बड़ी लगी यह थी दिव पास्टेनियर्स दिपुलिटिकल नरेटिप अधी पुलिटिकल कल सब्सक्राइब कि यह तो ऐसे ही चलेगा कि यहां कुछ नहीं बदलने वाला नतिंग इस गूंटू चेंज और पॉलिटीशन सब्सक्राइब कि क्या फरक पड़ता है किसी को भी चुन लो तो सिचुइशन तो वही नहीं तो नलेशन जो था नरेटिप था नरेटिव चूब नरेटिप था और पुलिटिकल पार्टी यह लोगों के लिए अज देश इतना बदल गया है कि नहीं बदल सकता है बदल रहा है बदल गया है तो लोग उसको विश्वास करते हैं और अब नरेशन क्या आपना है कि यह मोदी की गारेंटी है कि गारेंटी पूरी होने की गारेंटी नहीं तो एक समय नरेशन क्या था नेता आते हैं भाशन देते हैं वादे करते हैं भूल जाते हैं अगले चुनाओं में नए वादी लेके आजाते हैं लेकिन अब और मेटर क्या है मोदी की गार्सक्राइटी पूरी होने की सब्राइब पहले क्या था कि याद छिân कि ताइन अगर आप यहान में हो तो ब्रैटी से समझ में आती है अक finely डर्डिस गोड़ाई लो पहले क्या थहां भाई को भाई से लड़ाए कास्ट को कास से लड़ाओ, कम्यूनिटी को कम्यूनिटी से लड़ाओ, रिलिजन को रिलिजन से लड़ाओ, वोट बैंक की राजिटी करो, और बात में जब सरकार बन जाए, तो अपनी जाती की सरकार बना लो, अपनी समाज की सरकार बना लो, बाकी सब जाएं जहां जा रहा हैं, वाज दिस नुट ट्रेट अट पॉइंट ऑफ टाइम दस साल पहले यह ट्रेंट था कि नहीं था आज मोदी जी क funciona तुमें डिवलप्रेंट एकांटिबिली विकास जवाद दे कि प्रो डिस्पॉंस इप्रो एक्टिव गूपर्नेंस रिपोर्टकार्णों की राजमी कि जो कहा था वो किया है जो नहीं कहा था वह करके दिया है यह रिपोर्टकार्णों की проф wow तो आज राजनीती बदल गई और राजनीती का धौत तौर तरीका धर्रा सब मोदीजी ने बने लिए और इसलिए आज हम ये कह सकते हैं कि इनकी बॉखलाहट इनका फ्रस्ट्रेशन हमारे विरोधियों का फ्रस्ट्रेशन बॉखलाहट और मूल मुद्दे से भटकने का तौ सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास सबका प्रयास यह सबको जोड़ करके चलने का और उसमें भी भारत मजबूत कैसे होगा हाव इंडिया बिकम स्ट्रॉंग उसके लिए मोदी जी ने क्या किया गाउं गरीब वज्जित पीडित सोशिल दलित हमारे महिनाएं युबा किसान मार्जिनल सेक्शन अब दी सोसाइटी जो हमेंशा पीछे रह गया था उसको एमपावर करना उसको एमपावर्मेंट देना और इसलिए उन्होंने कहा ग्यान जी फॉर गरीब फॉर वाल कम्यूनिटीज वाइफ और युबा सेफ और अंदाता किसान फॉर ऑल कमिंटीज और नारी शक्ती और विमन और फ्रम और सेक्शन सब्सक्राइटी यह अगर मैं मजबूत करता हूं तो भारत मजबूत हो जाता है देश मजबूत हो जाता है इसको और हमारे कांग्रेस पालिटी के लोगों ने गरीबी हटाओ नेरू जी ने कहा गरीबी अटाओ 50 परसंट गरीबी थी मिस्स गांदी ने कहा गरीबी अटाओ 60 परसंट गरीबी थी राजीव गांदी ने खुद बान लिया कि एक रुप्या बेजता हो तो पंदरा पैसे पहुशते हैं यह हमने देखा है और उनके पोते सहाब राहुर गरीबी निप्टा दूँगा साथ साल में निप्टाई नहीं गए 70 साल में निप्टाई नहीं गए और आब बोलते हैं एक जटके में मैं गरीबी निप्टादूगा ये इस तरीके की जो ड्राइंग रूम पॉलिटिक्स और ड्राइंग रूम में बैटकर की योजनाए बनाने का उसके कारण ये सब कुछ हुआ और उसके कारण हमलों को ये दिक्कत देखने का मौका मेंगा मैं यहां ये भी आप से शेयर करना चाहूँगा कि अभी मुझे बताया गया कि ये बहुत सारे लाभारती भी आये हुए है मैं बताना चाहूँगा कि कैसे चेंज लाया गया अब प्रहान मंत्री गरीब कल्यान अन्योज हुआ इस टी लार्जेस्ट श्कीम फॉर लार्जेस्ट in दिवर्ट एट्टी करोर पीपल असी करोर की जर्टा को पांच किलो के हुँ ज्वीट या पांच किलो राइस और वन किलो दाल पर्स यह हर महीने देने का तै किया है प्रदान मंत्री गरीब कल्यान अन्योजना में और आपको जान करके खुशी भी होगी अभी लोग एडवर्टिस्मेंट निकाल देते हैं कि इतना करनाटक का शहर है और इतना मिलता है मैं बताना चाहता हूं असी करोड में चार करोड करनाटक के गरीब लोग हैं जिनको की गोड़ें रहा हैं और उसमें से 15 लाग हमारे इस इलाके के लोग हैं जिनको प्रदान मंत्री गरीब कल्यान अन्योजना में लोगों ने शामिल किया है अच्छा प्रदान मंत्री गरीब कल्यान अन्योजना का क्या पड़ा है फर्क यह पड़ा है कि आज 25 करोड़ लो 25 करोड़ पीपल वर बीपियल बिलोव पावर्टी लाइन वह अब एपियल हो गए अब पावर्टी लाइन चले गए गरीबी की रेखा से निकल गए यह इंटर्नाशनल मॉनेटरी फंड और दीटी आयों बताता है और आपको जानकर और खुशी होगी कि अब भारत में एक्स्ट्रीम पॉवर्टी अती गरीबी एकॉर्डिंग टू इंटर्नाशनल मॉनेटरी फंड इस लेस दैन वन परसें यह भारत की तस्वीर दस साल में हो गई है अती गरीबी एक प्रदीशन से भी कम हो गई है यह हम में किसानों के बारे में चुन संब किसान नेता किसान नेता pm पार्टी क्या करती थी हर दस साल रख मैं कि जहनों आपकर कर if बूलती थी devo की और कर्जा माफ करने का मतलब चाहूता था जो लोग करणा का भुक्ता और कर रहे हैं आज प्रधान मंत्री जी ने प्रधान मंत्री किसान सम्मान निधी में बारा करोड़ लोगों को और बारा करोड़ में तिर्पन लाख लोग करनाटक के हैं और डेर लाख लोग इस इलाके के हैं जिनको किसान सम्मान निधी में दो हजार रुपए हर चौत्रे महीने मिल रहा ह है और दोलाग пять projets लाशार क्रोर्ड रूपए जान मंत्री मोधीजी ने उनके साथ सम्मान निधी के पैसा जाता है ना वो प्रदानमंत्री जी किसी कारवर्गरम में बटन दबाते हैं ऐसे सेटेंटी सेकंड से अंदर बारा करोड लोगों के एकाउंट में पैसा ठांसफर हो जाता है इस चेंजिंग इंडिया यह बनलता है कि आप बटन दबाते हैं और 12 क्रोर लोगों के खाते में 20 से 30 सेकंड के अंदर उनके खाते में बैंक अकाउंट में पैसे चले जाता है अब जल जीवन विशन की बात करें यह ग्यारा क्रोर लोगों को हर घर नहल हर जल पहुचाया यह विमन इंपावर्मेंट महिलाओं का इंपावर्मेंट और उसमें भी मैं बताना चाहूँगा कि यावन लाख टाप कर्नेक्शन करनाटक में दिये गए और आपके इलाके में डिल्ड़ लाख कैनो कैप सब्सक्राइब तो 1993 में मेरा ब्लॉक डेवलप्मेंट ऑफिसर मेरे पास आके बोलता था कि सर यूव बीन अलॉटेट टू इंद्रा आवास योजना दो इंद्रा आवास योजना आपको मिला है एक पंचाइज बताओ किसको दे मैं कहता था तू ही रख लेगा है एक अनार सौ बिमार मैं किसको दूँगा मैं कहां जगडा करूँगा इस साल में तुम दो दो इंद्रा आवास रोजना देते हो कितने गरीब लोग हमको देना है आज मोदी जी ने चार करोड़ पक्ये घर बनाकर के दे लिए फोर प्रोड़ आपनों जानते होंगे हर पंचायत में हर वाज ने आज चालिस चालिस घर बन रहे और पक्ये मकान बन रहे विड्राइं लूम विड बेड्रूम विड किचिन विड्राइब टॉयलेट आज गैस करेक्शन पक्यान बन रहे और यहां की भी बात करूंँ अगर आपको तो नौ लाख यहां के लिए संक्शन होए नाइन लाक्स और उसमें से कुई दिवान थाउजन यहां के लिए संक्शन होए यह आज बदलता भारत दिखने को और मिर प्रीक कुकिंग गैस का की वेवस्ता की गई है मैं नहीं जाना आप लोग शहर से आते होंगे मैं गाउं से लेकिन मैं आपको बताता हूं मेरे गाउं में बहने दे इस्टू गेट अब इट फाइव अक्लॉक मारी गो तू दू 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 जंगल कट ट्रीज पेड़ पे ट अंकों से पानी निकल जाता था आशे निकल जाके थे तब झाकर के घर को चाये सुबह पिलाने की बेवस्ता होती थी हो एक वाज हमारी बेहनों का पावर्मेंट इतना हुआ है कि टक से लाइटर जिलाती है यह पाँ दिस्टू ग। इस इंपालर्मेंट इस इंपावर्मेंट जल्जीवन मिशन में जरूरा ज्रोर्णी निश्टि इस मैंने आप से बात की आप से आई उश्मान भारत की आज कैसे भारत बाद राय देखिये इसको समय ना पढ़ेगा और मैं बार बार बुटा हूँ if you do not know the dark days you will not understand the brighter days यहां MLA बैठे हैं इसाप बैठे हैं इनसे पूछिए आज से दस साल पहले यह सब लेटर लिखते थे तूदी प्राइब इस्टर तूदी चीफ मिनिस्टर मेरे लाके में एक गरीब व्यक्ती एक टैक्सी ड्राइवर एक फलाना व्यक्ती उसका बाइपास होना है उसका वैल्ड चेंज होना है उसको कैंसर की विमारी है उसको उसको फ्लाने का इला होना एद है इसके लिए अपरेशन के लिए आर चाहिए दो लाख रूबर मूंप है तो अगर करो अगर हो जाए तो जिन्दगी बद जाएगी नहीं होगा तो जिन्दगी चली जाएगा मोदी जी ने कहा कि कुछ बड़ा करना है और आपको जानकर कुशी होगी कि 55 क्रोड लो 10 क्रोड 74 लाग सामेश 55 क्रोड लो यानि भारत की 40 प्रतिशत की आबादी 40 परसंट अव इं लाग करका सालाना है अथ लिए और उपर दिया और मैं अगर बात करूँ तो 62 लाग समी आपका अच्प करनाट का ओंड़ को वह विए अधिए लिए डिशा वार इंटा को अच्छा आइव पर थेला और उटवाल एड़ी वाला थेल सब्जी वाला बसका ड्राइवर बसका बसका क्लीनर ट्रक का ड्राइवर आटो रिक्षा ड्राइवर टैक्सी ड्राइवर लिफ्ट मैं वेटर और बार्बर और पूर पीपल पूर सेक्षिंस अब है राग पिकर जो जो कूड़े दान से प्लास्टिक करता है उसको ऐसे गरीब लोगों को मोदी जी ने पांच राफ लुए का हेल्थ कवर दिया और इस तरीके से लाजस्ट प्रोग्राम को आगे बढ़ देए और इन सब कार्डों से भारत आज ती व्रगती से आगे बढ़ रहा है मैं यहां यह भी आपके साथ शेयर करना चाहूंगा लागा जो कि मैंने बात आप से की मैं आप से यह भी श सब्सक्राइब बिहार में वहां महिलाएं अपने दैनिक नित्र कर्म के लिए अपने डेली नीट्स के लिए जुन्द के जुन्द ओपन फिल्ड्स में जाया होती थी इस वाजी कंडिशन और आज मोदी जी ने बारा करोड इज़त घर यारी बारा करोड टॉयलेट्स बना करके उनको लाइफ डिग्निटी बहिलाओं को दीख तो प्रदान की को चाहिए आज एकॉनमी की बात कर रहे हैं मैं अब यह हमारे जो कॉंगर्स पार्टी के लोग है यह हर्मेशा एकॉनमी पढ़ते लिखते नहीं है कोई पढ़ने लिखने से मतलम नहीं होता कुछ जानक आज अमेरिका की कॉनम में साई प्राब्लम में है और करना के वाके गार्भी मिक्यौ आज यूकरेजा की वार्ट के बाद जपांसे ले इंडिया है जहां आज हमारी एकॉनमी मोदी जी के रिटुट में 11 पर खड़ी थी यूपीए के टाइम में 11 पॉजिशन पर वहां से चलांग लगा करके वी हैव डिफीटेट प्रिटिक्श एड नाओ वर एकॉनमी इस फिफ्ट लाज़ेस्ट एकॉनमी इंदी गुए और मैं बार बार बोलता हूं आप मोदी जी को तीसरी वाट अधाननत्री बनाएंगे दो साल के अंदर भारत दुनिया की तीसरी नंबर की बड़ी कॉनमी बन जाएगा लिए फार्मसेटिकल्स में हमारा एक्सपोर्ट 138 परसंट बढ़ गया है विए विकम वर्स डिस्पेंसरी लाज़ेस्ट डिस्पेंसरी दुनिया को दवाई देने का काम भारत ने ले लिया है और आपको जान करके खुशी होगी कि 138 पर जो एक्सपोर्ट परसंटिज का सबसे सस्थी दवा और सबसे इफेक्टिव दवा भारत परागा है अब आटो मोबाइल मार्केट में हमने जापान को पचार करके लिया थी थर्ड लार्जेस्ट आटो मोबाइल मार्केटिंग दिवह जापान को हमने पचार दिया है पेट्ट्रो केमिकल्स में 106 परसंट स्टील के मैंनिफेट्रिंग में हमारे प्रलाय जी सारा काम देखते रहें चौते नंबर से दूसरे नंबर पड़ा गया है और देर नहीं है जब हम नंबर वान को भेड़े हैं कि मुबाइल आप सब के हाथों में मुबाइल टेन यर्ज बैक इसी मुबाइल पर लिखा होता था मेड इन कोरिया मेड इन जैना आज सब के मुबाइल पर लिखा है मेड इन इंडिया इंडिया यह बदलता भारत है जिसको हमको समझना पड़ेगा टॉय एक सपोर्ट में आज हम दूसरे नंबर पर धाई गुना हमारा टॉय स्पोर्ट बढ़ गया देखिया विडवना थी कि दिपावली में हमारा गडेश भी चाइना से आता था हम चाइना के गड़ेश को दिवाली में पुझा करते हैं आज टॉय इंडिस्ट्री में थर्ड लाजिस्ट टॉय इंडिस्ट्री हो गए और धाई गुना हमारा एक्सपोर्ट पढ़ गया इसको भी हमको ध्यान में रखना चाहिए अभी बहुत सी चर्चाएं हुई है मैं क करनातक की फंडिंग एलोकेशन जो है वह चार गुना बढ़ गया है उसको भी हमको ध्यान में रखना चाहिए अभी बहुत से डेवल्लप्मेंट की बात हमारे प्रलाज जी ने बताई है लेकिन पीए मित्र मेगा टेक्स्टाइल पार्क कलगुर्गी में वो बन रहा है उसी तरीके से ये धारवार के अंदर जो आपका इंडियन इंस्टिटूट अफ टेक्नालोजी है उसका भी इनाउगरेशन हो गया है स्मार्ट सिटीज में हमारी होगली धारवार को जोड़ लिया गया है और एट नाइन सिटीज को स्मार्ट सिटीज में जोड़ लिया गया है उसी तरीके से करनाटक में बोईंग बोईंग इंडिया एंजिनेरिंग एंड टेक्नालोजी सेंटर यह भी बैंगलूरू में इसको भी इनाउगरेशन कर दिया गया है और बोईंग का USA से अमेरिका के बाहर सबसे बड़ा इस्टाइब्लिश्मेंट हुआ है तो करना तक में हुआ है उसी तरीके से लार्जेस्ट हेलिकॉप्टर इंडियन हेलिकॉप्टर का बैनिफैक्ट्रिंग की फसिलिटी जो है वह भी तुमकूर में उसको भी इस्टाइबलिश किया गया है और एक्सप्रेस वेज के बारे म इन्हांस कर दिया गया है और उसको भी विखास के साथ जोड़ा गया है लॉंगेस्ट रेलवे प्लाटफॉर्म तो आपके पास ही है दुनिया की तो आप समझ सकते हैं कि उडान में बैलगाम हुबली मैसोर विद्यानगर कल बुर्गी बीदर शिमोगा यह सारे को सारे एर उड्च for highways, I for internet, R for railways and A for airways यह highways, airways, internet, railways सब को बढ़ाने का काम किया है तो उसको और इनुए पर बढ़ाए गया है और मैं यहां यह भी कहना चाहता हूं कि Baptist tourism को भी बढ़ावा दिया गया है उसको भी आगे लाने का काम किया है आगे हम लोगोंने तै किया है कि लगबत प्रदान मंतरी गरीब कल्यान अगले 5 साल चलती रहेगी। प्रदान मंतरी जिने फैसला लिया है कि हम से तीन करोड़ों को लखपती डीडी बनाएंगे। बात के लिए हम प्रयासरत होंगे इसको काल करें आयुश्मान भारत यूजना में आपको जानकर खुशी होगी कि ट्रांस जेंडर्स को और यूश्मान भारत में लिया गया है और इसी तरीके से महिलाओं के लिए जैसे मैंने कहा कि तीन करोड लगपती दीदी बनेंगे किसानों में पल्सिज और डाल को पल्सिज को और एडिबल ऑइल्स को हम आर्थ निर्वर बनाएंगे इस तरीके से हम कारिक्रम को आगे बढ़ाएंगे मैं यहां जब आपसे यह सारी बाते कर रहा हम विकास की तो मैं अंतर राश्ट्री जगत की भी आपके साथ एक बात कर लेता हूं और वह बात यह है जो समझने योग यह है कि भारत आज दुनिया के हर इंटरनाशनल प्लैटफॉर्म का सदा से हैं इंडिया इस दी मेंबर पर और इंटरनाशनल फोरॉं डिन मेंडि इंद भी सेवट धीटी मेंड विजटा अधर जो से बात हो कोई भी कोई भारत है और भारत की मद्जी थे यह पौर ऑंत की ौट है कि दुए Alors कि ठूजिया सुन रही है इस बात को कर दोंसन ना चाहिए लेकिन सबसे इंट्रेस्टिन बात यह है कि अंतर राष्ट्रिय भाषा में जब भी कोई अंतर राष्ट्रिय देश भारत पर कमेंट करता था तो हमेशा उसके शब्द होते थे इंडिया और पाकिस्तान इंडिया और पाकिस्तान यानि इंडिया को पाकिस्तान से अलग देख आज मोदी जी के नित्युनतु के कारण कोई बी अंतर राश्ट्रिय भाषा में इंडिया के साथ पाकिस्तान को नहीं जोडता इंडिया इंडिया हो गया पाकिस्तान रह गया जाहरेना पार यह पर तो इसलिए देश हो सर्जिकल स्ट्राइक मैं पहार से आता हूं बॉर्ड स चलती थी पुंच यहां एक सागी है औफिसल्स भी होंगे पुंच मंघ मौली चलते हैं पुंच वाला रिपोर्ट करता था नगरोता तलीन को चंढि मंतिर десятुरेपोर्ट रेपोर्ट करता था दिल्ली को दिद्ली बोलता था चुप रहो जब बताएंगे तब खोंद अदर यह फरक है यह फरक है हमारे हमारे पौजी भाईयों के हाथ मांद दिये थे गोली खाते रहो हैड़कॉटर जवाब नहीं देगा सजियन दस दिन के अंदर का था हम इसका जवाब लें और घर ने खुष कर सर्जिकल स्ट्राइट किया उग supply अगर कि घृतना घटी तो पदान मंत्री जी ने कोई पागे आज तक ऐसा नहीं कहा होगा उन्हों ने कहा पाकिस्तान तुमने बहुत बड़ी गल्ती कर दी है यूव कमिटेड़ ब्लंडर तुम्हें इसका खम्याजा भुगतना पड़ेगा और दस दिन के अंदर एर स्ट्राइक करके सारे केंप कर दिये और पाकिस्तान चूट अपने का यह आज बनलता भारत है यह भारत की तस करना चाह temos और एक तरफ मोधी जी कह रहे है लाल किले के प्राफीर से कहरें अब भृत आचार करप्शण गरीब आदमी पॉकेट पर डाका डालने के बरादर है अब भषताचार हम किसी भी लासार नहीं करेंगे और कारवाई करेंगे यह लाग किले के प्राचीर से प्रानुत्री निकाल गरीबों के हख पर ढाका नहीं डगने देंगे और दूसरी ओर यह इंडी एलाइंस है यह घमंडिया एलाइंस है यह सब बोलते हैं ब्रश्टाचारियों को बचाने का जमावड़ा है मोदी जी बहुते हैं ब्रश्टाचार हटाओ और यह कहते हैं ब्रश्टाचारियों को बचाओ अब आपको तैय करना है एक तरफ परिवारवादी पार्टी है और एक तरफ यह सब साधारन घर से आये हुए लोग आज आप लोगों ने इनको नेता बनाया है यह प्रजातान िाली तरीके से जीत करके आये हैं उज़र से सब देखिए मैं उधारन रहता हू आपको परिवार पार्टी है कि नहीं हैं। इन्होंने तो चाचा भी निकाल दिया आप बताये लालू रावणी तेजस्वी तेज़वी परिवार की पार्टी है कि नहीं है आप बताये मंता अभिशेक बुआ भती जाप परिवार की पार्टी है कि नहीं है कविता परिवार की पार्टी है की परिवार की नहीं थाई खुरनःने उद्य लोगा खुष कि हैं नहीं कि रही? परिवार की पार्टि यह सारा देश का नकसा देख लो ये सारा इंडी एलायन्स परिवारों की पार्टी आप दिए सोनिया राहुल प्रियांका परिवार की पार्टी यह बाएं बाकी सब जुन जुना बजाओ सब शुटि कोई मतलब नहीं ये परिवार की पार्टि आपब級 अब बताईए कॉन्फल ने कोया गुटाला किया था कि नी कियाथ है आप बताइए चावल किया कि नीयों घुटाला किया था cel पंदुभी गुटाला Gordon camera आउगस्टा वेस्लैंड गोटाला किया था कि नहीं किया थी जी का गोटाला किया था कि नहीं किया था कॉमन वेल्ड गेम्स का गोटाला किया था कि नहीं किया आप बताएए अकिलेश ने लैप टॉप गोटाला किया कि नहीं किया गोंती रिवर्फरंड गोटाला किया कि नह कि लालू ने चारा घोटाला किया क्या साफ अलक टोटाला किया कि निक्या जमीन के विड़ी नोखरी Contracts कि नहीं कि इ१िस्भाग आंन्ध्री बेसे अजया की बैटी चैनल connection घोटाला किया के नहीं कि लिए उधर इद्री कि स्क्रहण और के प्रॉपर्टी एक वन पॉइंट ट्री टू लग करोड आंदरी है कि नहीं है बरस्टाचार किया कि नहीं किए है आप बताइंए अचा पी बताइए राहुल पर है कि नहीं एप सोनिया बेल पर है कि चितमरं पर है कि नहीं है आप बताएए ये टीम सी के मंत्री बेल पर है कि नहीं है आप बताएए अर्विन के दिरिवाल जेल में है कि नहीं है आप बताएए मनी सुषदिया जेल में है कि नहीं है आप बताएए आजब खान जेल में है कि नहीं है आप बताएए टीम सी के नेता जेल में है कि नहीं है आप बताएए डीम के के नेता जेल में है कि नहीं है ये आदे बेल पर हैं और आदे जेल में है ये हैं इंडिया यह इंडिया इंडिया इसारे बर्ट फेदर फ्लॉग टू गैदर एक तरह के पंक के चिरिया एक ही जगह इकट्थी यह सारे इकट्थे हो गए अब आप बताए हम लोगों ने बरस्टाचार को मिटाना है ना मोदी जी क्यों मजबूत करना है ना उनको प्राहन मंत्री बनान है ना प्रहलाज जोशी को फिर से बेजना है ना आप अपना पूरा योगदान राश्ट्रवादी ताक्तों को साथ खड़े होंगे ना आपका बहुत-बहुत धन्यवाद जैधारच जैकरणा अब कर दूद कर दूद अपना है